ये दुनिया पैसों की भाषा सुनती है इसलिए यहाँ पर पैसा फेक, तमाशा देख जैसे रूल्स लागू होता है अब भले ही इनसान को जीने के लिए रूटी, कपड़ा और मकान जरूरी हो लेकिन जब भाई जैब में पैसा हो तो सिर्फ रूटी, कपड़ा और मकान से ही क्यों संतुष्टी की जाए उसके अलावा भी दुनिया में बहुत सी चीजें हैं जिससे खरीदा जा सकता है अब आप खाने में ही ले ली जीए आप भले ही दो रूटी से संतुष्ट हो जाता है लेकिन अमीरों के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है और उन्हें खाना तब तक अच्छा नहीं लगता जब तक उसे खरीदने में उनकी जेब धीली नहों जाए और इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे ही फूड आइटम्स के बारे में बताने वाले जिने सिर्फ और सिर्फ अमीर ही खरीद सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को तो आपको पूरा देखना ही पड़ेगा क्योंकि इनसान कोई पता होना चाहिए कि इस दुनिया में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिने खाने के लिए उसकी साल भर की इंकम भी कम है तो चलिए शुरू गरते हैं दोस्तों ऐसे ही मज़दार वीडियो के लिए इस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा कर साथ वाली घंटी पर क्लिक करके आल का ओप्शन जरूर सेलेक्ट कर लेना कॉफिन बेकिंग ओश्टर्स अब बात अगर ओश्टर्स के आती है तो ये बात हम बखू भी जानते हैं कि इसे भारी मातरा में लोग खाना पसंद करते हैं इसलिए सी फूड के टेस्ट के साथ साथ इसे खाने वाले की रईसी भी साफ जलगती है अरे भाई जिस भी एनिमल से मोती निकलता है अरे भाई जिस सी एनिमल से मोती निकलता है अगर उसी को लोग खाएंगे तो जाहिर सी बात है कि उनकी वावाई तो होगी ही लेकिन हम आपको बता दे कि यूँ तो ओइस्टर्स की कई सारी प्रजातिया मौजूद है लेकिन वो कहते हैं ना कि राजा एक ही होता है और इस सी फूड की एक प्रजाती भी कुछ ऐसी है जिसका नाम कॉफिन बेक किंग ओस्टर है और ये अस्ट्रेलिया के पैनिंसुला में मौजूद एक फार्म से आते हैं और हाँ अब जब हम इसकी कीमत बताने वाले हैं तो जटके मत खाईएगा क्योंकि इस उइस्टर की कीमत 75 डॉलर से ज़्यादा है अब आप सोचेंगे इतना महेंगा क्यों मिलता है तो हम आपको बता दें बाकी ओइस्टर के मुकाबले इसने ज़्यादा मीट होता है और इसका टेस्ट भी काफि ज़्यादा बहतरीन होता है इसी विज़े से लोग इसे भारी मातर में खरीद कर खाना पसंद करते हैं लेकिन इसे वही खरीदते हैं जिनकी जेब भारी होती है परना बाकी लोग तो आम ओइस्टर से काम चला लेते है अलमास कीवियर दोस्तो बेशक ओइस्टर बहतरीन सीफूड है लेकिन असली स्वैग तो केवियर खाने में है ऐसे जिन लोगों को पता ना हो कि केवियर क्या होते हैं तो हम आपको बता दे कि मचली के अंडों को केवियर का जाता है जो कि बहुत ही ज़ाद महेंगे मिलते हैं और इन्हें खाना सबके बसकी बात नहीं होती लेकिन इसमें भी एक बहुत हाई क्वालिटी का केवियर होता है जिसे अलमास केवियर कहकर बुलाते है पर इसका दाम वाकई में किसी को बेहोश करने के लेकाफी है क्योंकि इसके लगभग एक किलो की डबबे की कीमत 25,000 डॉलार है अब जाहिर से बात है इसका डबबा पूरी तरह से 24 करेट गोल्ड से बना हुआ तो केवियर के साथ इसकी कीमत तो आपसे वसूली ही जाएगी इसके साथ ही इस वाइट केवियर की अगर हम बात करें तो ये एक अलबीनो वलूगस सी फिश के अंडे से बनता है इसी वज़े से इसका कलर भी पूरी तरह से वाइट होता है हम आपको बता दिये ये फिश पूरी तरह से रेर होती है और इतनी रेर होने के बावजूद इनके अंडों को इतनी भारी मातरा में बीचा जाता है और तो और इस केवियर को बनाने के लिए सौ साल से पुरानी मचलियों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एक कम टेक्स्चर दे सके एक बात तो कहनी बनती है वो ये कि बाकियों का तो हमें नहीं बता लेकिन किसी भी वेजिटेरियन इंसान को अगर पैसे दे कर भी ये खिलाया जाये तो भी वो इसे खाना पसंद नहीं करेगा अच्छा दोस्तों क्या कभी आपने किसी पेड़ के उपर चड़ कर उसमें से चिडिया के गोंसले को उठा कर घर ले गयो और उसका सूप बना कर पिया है हमें पता आप यही सोच रहे होंगे कि हम ऐसे उटपटंग सवाल क्यों पूछ रहे हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आपके लिए यह चीज उटपटंग हो सकती है लेकिन चाइना के लोग इसे बड़े चाव से पीते हैं और इसके कीमत धाई हजार से लेकर दस हजार डॉलर प्रती किलो की दर से है और हाँ आप ये समझने की भूल बिलकुल मत करिएगा कि घासफूस और बाकी चीजों से बने घोंसले का सूप इतना महेंगा क्यों मिलता है क्योंकि हम आपको बता दें कि सिर्फ लैट नाम की चिडिया अपना घोंसला अपने सलाइवा यानि थूक से बनाती है यानि की पूरा घोंसला अपने थूक से तयार करती है और इसी घोंसले से ये सूप बन कर तयार होता है दोस्तों जब इसके घोंसले को पानी में उबाला जाता है तो वो जैली की तरह हो जाता है वो भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है जो कि खाने में बड़ा टेस्टी लगता है और इससे सूप को पीने के लिए लोग उंचे-उचे पहाडों पर चड़कर चिडिया के घोंसले को उतारते हैं और फिर घोंसले से एक-एक करके चिडिया के बच्चों के बाल निगालते हैं जिसमें काफी लंबा समय जाता है और इसी वज़े से ये सूप इतना ज़्यादा महेंगा मिलता है बेशक आप लोगोंने बहुत से तरह के चिकन खाए होंगे लेकिन जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं उसके तो बात ये अलग है क्योंकि इंडोनीशा में मिलने वाला आयम, सिनेमी, ब्लैक चिकन बिल्कुल अलग है जिसे खाते वक्त आपकी प्लेट में ब्लैक कलर के अलावा कुछ नहीं दिखाई देगा क्योंकि इस चिकन का सिर्फ ऊपरी कलरी ब्लैक नहीं है, बलकि अंदर से भी पूरी तरह से ब्लैक है यानि कि इसके अंदर internal parts और organ पूरी तरह से ब्लैक है इसी वेज़े से market में इसकी value बहुत जादा है आलाकि इसकी value जादा होने का एक और कारून भी है वो ये किसका टीस्ट क्योंकि ये नॉर्मल चिकन से बहुत ज़्यादा बहितरीन लगता है जिसे खाने के लिए लोग अच्छे खासी रकम देने को तयार है उसी के साथ ही से खाने से कई सारे फायदे भी होते हैं क्योंकि ये इम्म्यूनिटी सिस्टम के साथ साथ तरह तरह के प्रूटीन और वाइटमिन से मिलकर बना हुआ है और इसी वज़े से एक बड़े चिकन की कीमत दो हजार डॉलर और एक छोटे न्यूबॉंड बेबी की कीमत दो सो डॉलर होती है जो कि आम चिकन से कई गोना जदम हैं लेकिन फिर भी लोग इसे भारी मात्रा में खाना पसंद करते हैं कोब बीफ दोस्तों यूँ तो गाय का मीट खाना हर तरह से गलत है लेकिन हमारे देश में भले ही गाय को माता समझ कर उसका मीट नहीं खाये जाता है लेकिन बाहर के देशों में तो लोग भारी मात्रा मैसा करते हैं अब जैसे कि आप जापान में मिलने वाली टाजीमा ग्यू गाय के मीट को यह देख लीजिए यह एक जैपनीज ब्रीड है जिसके मीट का टेस्ट आपको किसी भी दूसरे मीट से 10,000 गुना जादा बेहतर लगेगा और इसके फायदे भी बहुत हैं जिसके सबसे बड़ी वज़य यह है कि इन गायों को बिलकु लक्जीरियस लाइफस्टाइल मिलती है जहाँ पर रोज इनका मसाज किया जाता है और इन्हें म्यूजिक सुनाया जाता है उसके साथ ही इनको बेतरी इन खाना भी खिला जाता है वहाँ पर special license के जरूरत होती है तब ही इस meat को बेचने के इजाज़त मिलती है और उसी के साथ ही इसके अंदर मौजूद fats से इसको 1-12 में rate किया जाता है जिसकी कीमत भी उसी हिसाब से होती है वहीं अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो ये meat 1 kg 660 डॉलर में मिलता है जो कि normal meat से बहुत जादा महेंगा है लाब बोनेटे potatoes अब आलू जैसी चीज तो बिलकुल नॉर्मल है जिसे गरीब से गरीब इनसान भी खाई लिता है क्योंकि easily available है और बहुत सस्ते दामों मिल जाते हैं लेकिन लाब बोनेटो पोटेटो के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता और इन्हे लाब बोनेटो के अलावाद दुनिया के सबसे महेंगे आलू भी कहते हैं ये इतने महेंगे होते हैं कि इन्हें आलू की दुनिया का केवियार भी ही कहा जाता है अब इसे सुनने के बाद तो आब जरूर चौके होंगे और चौकना भी चाहिए एक आलू की तुलना जब के तो जाहिर सी बात है काफी रेयर है और जो भी चीज रेयर होती है उसका महेंगा ओना निश्चित है और तो और इनकी हार्वेस्टिंग में किसी भी मिशीन की जरूरत नहीं होती बलकि सारा काम वरकर्स अपने हाथों से गरते हैं वहीं अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो दो फूड होता है जो कि अधिकतर पेड़ों के पास पाए जाता है और यह बहुत ही रेयर होन महेंगा होता है जिसके सबसे बड़ी वज़य यह होती है कि यह फूड आइटम दिल के मरीजों के लिए बहुत ही जादा लाब कारक होता है लेकिन वहीं अगर बात की जाए ट्रफल से भी काफी ज़्यादा हाई है जिसका कारण यह है कि पहली बात तो यह ट्रफल अक्टूबर से दिसंबर महेने के बीच में मिलते हैं उसके साथ यह इटली के फॉरेस्ट में बहुत ही मुश्किल से उठता है जो जमीन के कुछ इंच नीचे दबे हुग होता है औ उनकी कीमत भी उसी साथ से होगी और प्लस अगर हम इनके स्वाद की बात करें तो यह पास्ता और बाकी इटालियन डिश्ट में मिलकर आपका स्वाद हजार गुना ज़ादा बढ़ा देते हैं इसी वज़े से बहुत से लोगों को अपनी जेब धिली करना मनजूर है लेकि देट लाग डॉलर में विका अब जिसने भी से खरीदा होगा वह वाकई में इनका दिवाना होगा क्यों दोस्तों सही गानम ने हमें पता आप सोच रहे होंगे कि तर्बूज कैसे हमीरों के खाने में शामिल हो सकता है क्योंकि इसे तो कोई भी खरीद कर खा सकता है लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है क्योंकि देंसुके ब्लैक वाटर मेलन सिर्फ और सिर्फ जापान के आईलेंड में ही पाय जाते हैं जहां पर ये हर साल लगबग 10,000 यूनिट ही उगते हैं लेकिन इनकी सबसे खास बात इनका टेस्ट होता है जो बाकी दर्बूज के हिसाब से काफी ज़ादा बेहतर होता है और इनका स्वाद इतना ज़ादा मीठा होता है कि इसे खाने वाले लोग इसके दिवाने हो जाते इसी वज़े से एक तो ही महेंगा होता है उपर से इसका स्वाद इतना अच्छा होता है जिस करण जापान में कई लोग इसे गिफ्ट के तोर पर भी खरीदते हैं और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो एक नॉर्मल डेंसुके वाटर मेलन आपको 225 डॉलर प्रती यूनि आप इस बेहदी अजीब कॉफी के बारे में सुनिए क्योंकि आप लोगों ने तरह तरह की कॉफी के बारे में सुना होगा पर ये दुनिया की सबसे महेंगी कॉफी है लेकिन दुनिया की सबसे महेंगी कॉफी होने के बावजूद भी बहुत से अमीर लोग इसे पीना पस उस पॉटी से इस कॉफी को तयार किया जाता है जहांपर प्रॉपर प्यूरिफिकेशन के बाद इस कॉफी को बना कर मार्केट में भेजा जाता है जिसकी मार्केट प्राइस से 200 से लेकर 1200 डॉनर की बीच में होती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना यह वक्त है आपसे आलविदा लेने का आपको हमारी वीडियो कैसी लेगी हमें कॉमेंट करके बताईएगा और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद